जय माता दी दोस्तों, आप सभी को गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। कहा जाता है कि हर एक व्यक्ति के जीवन में गुरु का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गुरु के बिना ज्ञान हासिल हो ही नहीं सकता। तो आइए दोस्तों, जानते हैं साल 2021 में आने वाली गुरु पूर्णिमा की पूजा विधि के बारे में, महत्व के बारे में और जानते हैं कि इस दिन कौन सी कथा सुनी जाती है। एक पौराणिक कथा के अनुसार वेद व्यास जी को भगवान विष्णु के अंश स्वरूप कलावतार माना जाता है। इनके पिता का नाम ऋषि पराशर था, जबकि इनकी माता का नाम सत्यवती था। वेद व्यास जी को बचपन से ही अध्यात्म में बहुत रुचि थी, जिसकी वजह से इन्होंने अपने माता-पिता से प्रभु दर्शन की इच्छा प्रकट की और वन में जाकर तपस्या करने की अनुमति मांग ली। लेकिन उनकी माता ने वेद व्यास की इस इच्छा को ठुकरा दिया। अपनी इच्छा ठुकराए जाने पर उन्होंने जिद पकड़ ली और जिसके बाद इनकी माता ने इन्हें वन में जाने की आज्ञा दे दी। उस समय वेदव्यास की माता ने उनसे कहा कि जब घर की याद आए तो लौट आना। इसके बाद वेदव्यास जी तपस्या करने के लिए वन में चले गए और वन में जाकर उन्होंने कठिन साधना की, कठिन तपस्या की। वन में रहते हुए और कठिन तपस्या के पुण्य प्रताप से वेद व्यास जी को संस्कृत भाषा में प्रवीणता हासिल हुई और फिर इन्होंने वेदों का विस्तार किया। इन्होंने महाभारत, 18 महापुराणों सहित ब्रह्मसूत्र की भी रचना की। इन्हें बादरायण भी कहा जाता है। कहा जाता है कि वेद व्यास जी को अमरता का वरदान प्राप्त था और यही माना जाता है कि आज भी वेद व्यास जी किसी न किसी रूप में हमारे बीच में उपस्थित हैं। आइए दोस्तों, अब जानते हैं तिथि के बारे में। साल 2021 में आषाढ़ महीने की पूर्णिमा 23 जुलाई शुक्रवार को दस बजकर पैंतालीस मिनट से प्रारंभ हो रही है और अगले दिन यानी कि 24 जुलाई शनिवार को आठ बजकर आठ मिनट पर समाप्त होगी। इसलिए 24 जुलाई को ही गुरु पूर्णिमा का पर्व मनाया जाएगा। सनातन धर्म में, शास्त्रों में और वेदों में गुरु को हर देवता से ऊपर बताया गया है, क्योंकि गुरु ही होते हैं जो अपने शिष्य का हाथ पकड़कर जीवन में ज्ञान के सागर को प्राप्त करवाते हैं। प्राचीन काल में जब गुरुकुल परंपरा का चलन था, तब सभी छात्र इसी दिन श्रद्धा और भक्ति के साथ अपने गुरु की सच्चे दिल से पूजा अर्चना कर उनका धन्यवाद करते थे और शिष्यों की यही श्रद्धा असल में उनकी गुरु दक्षिणा मानी जाती थी।
माना जाता है दोस्तों कि गुरु पूर्णिमा साल भर की सबसे बड़ी पूर्णिमाओं में से एक होती है, इसलिए इस दिन अगर संभव हो तो किसी पवित्र नदी में स्नान करें और नहीं तो अपने घर में ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करना चाहिए। आज के दिन अपने गुरुजनों के चरण छूकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए, क्योंकि गुरु का आशीर्वाद सभी लोगों के लिए कल्याणकारी होता है। और इस दिन अपने माता-पिता के साथ-साथ अपने सभी बड़े भाई-बहनों की भी पूजा करनी चाहिए, उनके भी चरण छूकर उनका भी आशीर्वाद लेना चाहिए। व्यक्ति का प्रथम गुरु माता-पिता होते हैं, बड़े भाई-बहन होते हैं और कहते हैं कि घर में शिक्षा की शुरुआत सबसे पहले उन्हीं से होती है। तो आज के दिन आपको अपने घर के सभी बड़े सदस्यों का सम्मान करना चाहिए। कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे कि उनका दिल दुखे। गुरु पूर्णिमा के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, तो दोस्तों आज के दिन आपको ऐसी हर वस्तु की पूजा करनी चाहिए, चाहे वो बुक्स हो, मोबाइल हो या कंप्यूटर हो, जिनसे आपको ज्ञान मिलता हो। केवल गुरु की ही बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, आपको ऐसे सभी संसाधनों की पूजा आज के दिन जरूर करनी चाहिए जिनसे आपको किसी भी तरह का ज्ञान प्राप्त हो रहा हो। अगर आपकी रोजी रोटी चल रही है तो आपको ऐसी भी सामग्रियों की पूजा, ऐसे भी संसाधनों की पूजा जरूर करनी चाहिए। आप अगर अपने गुरु की पूजा उनके सामने साक्षात जाकर करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। आप आज के दिन अपने गुरु की आरती करें, उन्हें पुष्प चढ़ाएं और नहीं तो केवल अपने घर पर रहकर भी ओम गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। आज के दिन आपको बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप अगर चाहते हैं कि आपके गुरु आप पर प्रसन्न रहें, उनका आशीर्वाद आप पर सदा बना रहे, तो उनके बताए हुए रास्तों पर चलें। ऐसा काम करें जिससे आपके गुरुओं को प्रसन्नता हो, जैसे कि आप किसी की मदद कर सकते हैं, धार्मिक पुस्तकों का दान कर सकते हैं और इसके अलावा आप आज के दिन हो सके तो किसी मंदिर के निर्माण में कुछ ना कुछ दान अवश्य करें। कहते हैं कि गुरु का स्थान कोई भी नहीं ले सकता, केवल गुरु ही होते हैं जो अपने शिष्यों से बिना किसी पक्षपात के व्यवहार करते हैं। गुरु की नज़रों में कोई भी शिष्य बड़ा या छोटा नहीं होता, वे एक समान सभी शिष्यों से प्यार करते हैं। आज के दिन purnima ka vrat करने वाले लोगों को सुबह स्नान करके सूर्य देवता को जल जरूर अर्पित करना चाहिए। जल अर्पित करते समय आप एक लोटे में चाहे तो गंगा जल, चाहे सादा जल भरकर उसमें रोली, अक्षत, कुमकुम और पुष्प डालकर सूर्य देवता को अर्घ देना चाहिए। इसके साथ ही अगर आप व्रत रख रहे हैं या आप पूर्णिमा के दिन दान करना चाहते हैं तो आपको सुबह के समय अपने हाथ में जल, अक्षत या फिर पुष्प लेकर संकल्प लेना चाहिए।
आज के दिन भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी जी की पूजा करें। तीनों देवों की यानी कि ब्रह्मा, विष्णु, महेश की पूजा के साथ साथ अपने सभी इष्ट देवी देवताओं की भी पूजा जरूर करें। इसके अलावा पूर्णिमा के दिन सबसे खास माना जाता है पीपल के वृक्ष की पूजा। आप पीपल के वृक्ष में सुबह के समय और शाम के समय जल जरूर अर्पित करें। हो सके तो कोई भी एक मिठाई जरूर अर्पित करें। आप चाहे तो केवल बताशे भी पीपल के वृक्ष में अर्पित कर सकते हैं। सबसे विशेष काम होता है शाम की पूजा। शाम के समय चंद्र देवता की पूजा की जाती है। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपने पूरे आकार में होते हैं, इसलिए शाम को आप चंद्रमा उदय होने से पहले स्नान कर लीजिए। साफ कपड़े पहनकर पूजा की तैयारी करें। आपको चंद्र देवता के मंत्रों का भी जाप पूजा करते समय जरूर करना चाहिए। ऐसे लोग जिनकी कुंडली में किसी भी तरह का दोष है, उन्हें चंद्रमा की पूजा जरूर करनी चाहिए, इससे बहुत लाभ मिलता है। दोस्तों, मैं आपको चंद्रमा की पूजा करते समय कुछ आसान से मंत्र बता देती हूँ, जिन्हें आप पूजा करते समय जरूर करें। पूर्णिमा के दिन चंद्र देवता की पूजा करने के साथ साथ अगर कुछ खास मंत्रों का जाप कर लिया जाए तो कहते हैं कि इससे कुंडली में चंद्रमा की स्थिति मजबूत होती है। चंद्र देवता की पूजा पूर्णिमा के दिन किस तरह करनी चाहिए, तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले तो शाम के समय स्नान करने के साथ ही आप अपनी छत पर या फिर ऐसी जगह पर चले जाइए जहाँ से आपको चंद्र देवता के दर्शन होते हों। एक आसन पर आप बैठ जाइए और सबसे पहले एक लोटे में आपको जल भरकर रखना है। इस जल में आप दूध मिला सकते हैं, गाय का कच्चा दूध, मिश्री, रोली, अक्षत, यानी कि आज के दिन चंद्र देवता को मीठा जल अर्पित करना चाहिए। सबसे पहले एक आसन बिछाकर उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठना चाहिए। फिर चंद्र देवता को धूप, दीप, पुष्प अर्पित करने चाहिए, उन्हें प्रणाम करना चाहिए। आज की पूजा में अगर आप साफ सफ़ेद रंग के वस्त्र पहनकर पूजा करते हैं तो बहुत लाभ मिलता है। इसके साथ ही आज की पूजा में आप ओम चंद्राय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए चंद्र देवता को अर्घ दें। इसके अलावा आप ओम सह चंद्रमसे नमः इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। एक और मंत्र है जिसे मैं आपको बताती हूँ। ओम क्षीरपुत्राय विद्महे अमृतत्वाय धीमहि तन्नो चंद्रः प्रचोदयात्। इस मंत्र का कम से कम सात या ग्यारह बार आपको जप करना चाहिए। जल अर्पित करने के साथ ही आपको अपनी जगह पर खड़े रहकर कम से कम तीन बार परिक्रमा करनी चाहिए। क्लॉकवाइज आपको परिक्रमा करनी है। इसके साथ ही ध्यान रखना है कि जिस जगह आपने जल चढ़ाया हुआ है उस जल पर आपके पैर नहीं पड़ने चाहिए। अर्पित किया हुआ जल या तो सीधे गमले में जाए या फिर आपको ध्यान रखना है कि वो ऐसी जगह सीधे ना गिरे जहाँ पर नाली वगैरह हो, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है।
आप जो भी जल अर्पित किया हुआ है उसको अपने माथे से भी लगा सकते हैं। कहा जाता है कि जिन लोगों की कुंडली में चंद्रमा नीच होता है तो ऐसे लोगों के जीवन में बहुत सारी परेशानियां बनी रहती हैं। जैसे कि ऐसे लोगों को बात-बात पे जल्दी-जल्दी गुस्सा आता है या छोटी-छोटी बातों से ही ऐसे लोग जल्दी तनाव में आ जाते हैं। तो ऐसे लोगों को विशेषकर पूर्णिमा के दिन चंद्र देवता की पूजा जरूर करनी चाहिए, बहुत लाभ मिलता है। इसके अलावा शुक्ल पक्ष में आपको चंद्र देवता की हर रोज़ इसी तरह से पूजा कर लेनी चाहिए। अगर संभव हो तो आप शुक्ल पक्ष में हर दिन चंद्र देवता को जल अर्पित करें और परिक्रमा करने के साथ-साथ किसी भी एक मंत्र का जाप जरूर करें। दोस्तों, यह थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।